दोस्तों, सुना है कि एक नई सोलर पावर्ड कार आने वाली है जो कि साल में सिर्फ दो बार ही चार्ज करनी पड़ती है। तो उसके बारे में हम गूगल पे सर्च करते हैं, हम लिखते हैं यहाँ पे सोलर पावर्ड कार और हमारे सामने एक सी एन एन की वेबसाइट का लिंक आ रहा है, इसको हम क्लिक करते हैं। इसको आर्टिकल को पढ़ने के बाद हमें पता चला है कि उस गाड़ी का नाम लाइट ईयर ज़ीरो है। तो हम गूगल पे सर्च करते हैं लाइट ईयर ज़ीरो और हमारे सामने लाइट ईयर ज़ीरो की वेबसाइट ओपन हो जाती है। अब ये वेबसाइट और सी एन एन की जो वेबसाइट है वो ऑलमोस्ट हमें सेम इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रही है उसी गाड़ी के बारे में, लेकिन वेब डेवलपमेंट के लिहाज से इनमें काफ़ी डिफरेंस है जो कि आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम है सब्तैन desaleemi। तो शुरू से शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ब्लॉग की। ब्लॉग जो है वो एक वेबसाइट की टाइप ही होती है। इसमें फ़र्क मेनली जो ये है कि इसमें जो इन्फॉर्मेशन होती है वो रेगुलरली अपडेट होती रहती है। आप अगर ब्लॉग की एक एग्जांपल लेनी है तो आप एक न्यूज़ की वेबसाइट ले लें। न्यूज़ की वेबसाइट में रोज़मर्रा बल्कि हर घंटे के बाद ही कोई न कोई नया आर्टिकल जो है वो पब्लिश होता रहता है। इसी तरह ब्लॉग में आप देख लें कि अगर किसी इंसान को कोई ट्रैवलिंग का शौक़ है, उस वो ट्रैवल करता है डिफरेंट माउंटेन्स में, डिफरेंट कंट्रीज़ में, और वो चाहता है कि वो जो जो इन्फॉर्मेशन ट्रैवल कर रहा है, जो जो इन्फॉर्मेशन, जो जो कंटेंट वो कैप्चर कर रहा है वो अपनी ऑडियंस तक पहुँचाए, तो उसके लिए उसे ब्लॉग चाहिए जहाँ पे वो रेगुलरली जिस भी मुल्क में वो जा रहा है उस मुल्क के टाइटल से या किस, किसी भी जगह पे जा रहा है उसका जो नाम है उसको एज अ टाइटल यूज़ करेगा और उसके ऊपर पूरी एक पोस्ट जो है वो लिख देगा। फेसबुक पर भी आप आजकल जाएँ, वहाँ पे जो भी पोस्ट नज़र आती है, लाइक कोई भी न्यूज़ नज़र आती है, उसका थोड़ा सा टाइटल लिखा होगा और उसके बाद उसके ऊपर आपने देखा होगा कि एक लिंक दिया गया होगा। जब आप वो इस लिंक पे क्लिक करते हैं तो आप उस पेज पे पहुंच जाते हैं जहां पे उस टाइटल की मज़ीद इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है। तो वो जो जिस वेबसाइट पे वो जा रहे हो आप, वो एक ब्लॉग है मेनली, क्योंकि वहाँ पे इन्फॉर्मेशन रेगुलरली अपडेट हो रही होती है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ब्लॉग के अंदर काफ़ी आर्टिकल्स और पोस्ट होती हैं और जहाँ पोस्ट का जिक्र आए वहाँ पे कमेंट्स तो लाजमी है। जैसे आप फेसबुक पोस्ट की बात कर लें, फेसबुक पे आप कुछ भी पोस्ट करते हो, नीचे आपके जो रिलेटिव्स हैं या दोस्त हैं वो कमेंट्स करते हैं। इसी तरह एक ब्लॉग के ऊपर जब एक इंसान अपना ब्लॉग लिखेगा तो उसकी जो ऑडियंस होगी वो उसकी पोस्ट पे, उसके आर्टिकल्स के ऊपर कमेंट करना चाहेंगी। तो इसलिए ब्लॉग के ऊपर जो है वो कमेंट्स होते हैं, उसकी हर आर्टिकल्स के नीचे कमेंट्स होते हैं और लोग आपस में डिस्कशन करते हैं। इसके अलावा आप ब्लॉग्स पे जाएँ तो ब्लॉग्स में डिफरेंट कैटेगरीज बनी होती हैं। जैसे कि न्यूज़ की वेबसाइट पे कैटेगरीज होती हैं कि ट्रैवलिंग की अगर उन्होंने न्यूज़ अपलोड करनी है तो वो ट्रैवलिंग की कैटेगरीज में करेंगे, ताकि अगर किसी ने सिर्फ ट्रैवलिंग के बारे में देखना है वो ट्रैवलिंग की कैटेगरी पे क्लिक करेगा और सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो वहाँ पे उसको नज़र आना शुरू हो जाएंगी। इसी तरह अगर किसी ने पॉलिटिकल न्यूज़ देखनी है तो पॉलिटिकल की कैटेगरी होगी, किसी ने एंटरटेनमेंट की न्यूज़ देखनी है तो एंटरटेनमेंट की कैटेगरी होगी। और लास्ट पे ब्लॉग में जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो रिवर्स ऑर्डर में होती है।
जैसे आपकी फेसबुक की टाइमलाइन पे न्यूज़ फीड में इंफॉर्मेशन आ रही होती है, ट्विटर पे ट्वीट्स आ रहे होते हैं, यूट्यूब पे आपकी वीडियोस आ रही होती है, वो सारी रिवर्स ऑर्डर में होती हैं। रिवर्स ऑर्डर मीन जो इन्फॉर्मेशन कल आपने पोस्ट की वो नीचे चली जाएगी, जो इन्फॉर्मेशन अभी आपने घंटा पहले पोस्ट की या अभी पोस्ट की है वो ऊपर आ जाएगी। ब्लॉग में भी इसी तरह ही होता है। जबकि website in web development terms हमें कंपनी के सर्विसेज और प्रोडक्ट के बारे में बताती है। इस पे इंफॉर्मेशन रेगुलरली अपडेट नहीं होती और इसमें कमेंट्स भी नहीं होती और इसमें पोस्ट की बजाय pages होते हैं जो कि स्टैटिक होते हैं। आपने एक दफ़ा अपडेट कर दिए तो शायद ही कोई तीन से चार माह के बाद जाके आप करें या साल बाद करें, जब तक आपकी कंपनी का वो सर्विसेज या प्रोडक्ट में कोई चेंजेस ना आए। जिस बात से मैंने वीडियो स्टार्ट की थी कि एक ऐसी सोलर पावर्ड कार आ रही है कि जो साल में सिर्फ दो बार चार्ज की जाती है, तो मुझे ज़रा तजस्सुस हुआ इसके बारे में, लेकिन मुझे उस कार का नाम नहीं था पता। तो मैं गूगल पे जाके लिखूंगा सोलर पावर्ड कार। जब मैंने वो लिखा तो सामने हमारे दो लिंक आए, एक सी एन एन ब्लॉग का और एक उसकी अपनी वेबसाइट का, उस सोलर पावर्ड कार की वेबसाइट का एक लिंक आया। ये आप खुद ही देख सकते हैं कि ब्लॉग जो है उसमें कंटेंट रेगुलरली अपडेट होता है, फ्रेश कंटेंट होता है, फ्रेश आर्टिकल्स होते हैं, तो गूगल को, सर्च इंजन्स को ब्लॉग ज़्यादा पसंद होते हैं। और जो फ्यूचर में इंशाल्लाह आपके क्लाइंट्स होंगे वो ब्लॉग इसीलिए बनाते हैं क्योंकि ब्लॉग में वो अपने आर्टिकल्स पब्लिश करते हैं और उसके बाद गूगल एडसेंस के ज़रिए वो पैसे कमाते हैं। जबकि वेबसाइट में ये होता है कि कोई भी कंपनी है उसने अपनी सर्विसेज के बारे में बयान करना है, अपनी सर्विसेज, अपने प्रोडक्ट, अपनी कार्स के बारे में अगर कुछ लिखना है उन्होंने, तो वो एक वेबसाइट बनाएंगे और वो उस कार की सारी इन्फॉर्मेशन देंगे और वो रेगुलरली अपडेट नहीं होगी जब तक कि कोई नया मॉडल ना आ जाए। अब आप देखें यहाँ पे सी एन एन की वेबसाइट में उसने आर्टिकल पब्लिश किया कि ये इस तरह की कार है, इसमें बैटरी छोटी होती है और ये लाइटर कार है और ये सारी इन्फॉर्मेशन दी। तो मुझे यहाँ से पता चला कि इस कार का नाम लाइट ईयर ज़ीरो है। तो मैं उसके बाद उस वेबसाइट पे गया लाइट ईयर ज़ीरो पे, और यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे ये पेज आपको नज़र आ रहा है। सी एन एन की वेबसाइट पे आपको ये आर्टिकल नज़र आ रहा था, ये पोस्ट नज़र आ रही थी, जबकि यहाँ पे आपको बाकायदा एक पेज नज़र आ रहा है जो कि छः सात आठ महीने ऐसे ही रहेगा जब तक कि लाइट ईयर वन कार ना आ जाए। अभी लाइट ईयर ज़ीरो प्रोटोटाइप है इनके पास, जब तक कि लाइट ईयर वन नहीं आ जाएगी ये पेज ऐसे ही रहेगा, इसमें कोई रद्दोबदल नहीं होगी। यहाँ पे यही लिखा आएगा drive for months without charging. उसके बाद आप देखें इसमें बैकग्राउंड वीडियो चल रही है, हमारे पास ये पैरालेक्स इफेक्ट लगा हुआ है यहाँ पे, ये देखें ऊपर जो इमेज है वो ऊपर जा रही है। उसके बाद यहाँ पे एक बड़ा प्यारा सा इफेक्ट आपको नज़र आ रहा है। ये जो इफ़ेक्ट्स होते हैं, ये जो प्रोडक्ट के बारे में उन्होंने लिखना होता है सारा, ये वेबसाइट में होता है, ब्लॉग में नहीं। ब्लॉग में जस्ट इन्फॉर्मेशन होती है, जबकि वेबसाइट में बड़ी प्यारी सी उस प्रोडक्ट की पूरी डिटेल बताई जाती है। जैसे आप आईफोन का पेज ले लो, उसकी वेबसाइट ले लो, आप सैमसंग की वेबसाइट ले लो, कोई भी आप प्रोडक्ट के बारे में जानना है तो आप उसकी वेबसाइट पर जाते हो। लेकिन अगर आपको कोई डिटेल जाननी, डिटेल एनालिसिस जानना होता है तो आप जी एस एम अरीना के जो उनकी पोस्ट की होती है, उन्होंने डिटेल एनालिसिस किया होता है, आप उधर जाते हो। फ्रीलांसिंग के हवाले से बात करें तो कुछ क्लाइंट को ब्लॉग्स चाहिए होता है और कुछ क्लाइंट को वेबसाइट चाहिए होती है।
लकीली वर्डप्रेस जो है वो as a blogging platform start हुआ था और उसके बाद ये कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम बना। कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम मतलब जो आपके कंटेंट को मैनेज करता है, जो वेबसाइट्स बनाता है। तो वर्डप्रेस पे हम ब्लॉग भी बना सकते हैं और वेबसाइट्स भी बना सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे कि हम किस तरह एक ब्लॉग बना सकते हैं। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। टिल then अल्लाह हाफिज़।